गुड मुनिंग स्टुडेंट्स वेलकम पीद ओनलाइन क्लासे सो वंडेलन पब्लिक स्कूल हम लोग अमरब चैप्टर पढ़ रहे हैं नूट्रिशन इम प्लांट्स इसमें अपना आगे के देखते हैं आगे हमर पास टॉपिक्स में क्या क्या आ रहा है आगे हमर पास आ र दिफर्स तो फूड ओटा का मतलब मतलब बता है सेल्फ खुद ट्रॉपिक फूड के लिए सो दो और्गनिजम विच सिंतेसाइज देर ओन फूड तो वो और्गनिजम जो अपना खाना खुद बनाए यूजिंग सीओ टू आर काल्ड ओट्रॉप्स कारबन डैयोक्साइड को यूज करके जो अपना खाना खुद बनाए वो कहलाते हैं और ट्रॉप्स और डिस प्रोसेश इस नोन इस ओट्रॉपिक नूट्रिशन इसका अंदर एक्जाम्पल में क्या क्या है हमर पास ग्रीन प्लांट्स एंड सम बैक्टेरिया याद रखना प्लांट्स हर प्लांट्स और और ट्रॉपिक ठीक है नौ नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास है फोटो सिंथेशिस क्या होता है फोटो सिंथेशिस इसको दो पार्ट्स पर में डिवाइड करते हैं सबसे पहला होता है फोटो फोटो मेंस लाइट फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथे synthesis का मतलब बता है मेक या बनाना ठीक है तो photosynthesis का मतलब बता है light की मदद से खाना बनाना this process is known as photosynthesis और यह process कौन करते हैं हमारे plants करते हैं और कुछ green bacteria भी perform करते हैं क्या है इसमें the process by which autotropic green plants make their own food from simple inorganic substances की मदद से अपना खाना खुद बना रहें जैसे carbon dioxide हो गई water हो गया especially in the presence of sunlight अब sunlight क्यों रखा है क्योंकि बात सोचो mostly plants अपना खाना किसकी प्रेस्ट में सुना रहें Sunlight की प्रेस्ट में लेकिन जरूर नहीं है आप पोध्य को घर में लाके रखोगे इस पर बल्ब जलाओगा ना तो भी photosynthesis के अदर होगी हाँ यह हो सकता है बल्ब में power कम है तो photosynthesis लो लेकिन होगी जरूर तो वह ही आपसे बात कर रहे हैं कि carbon dioxide का यूज तो करना है साथ में light भी चाहिए और green pigment called chlorophyll सबसे इंपॉर्टेंट वर्ण chlorophyll होना जरूरी है आपसे बहुत बार competition में question पूछा जाता है name the green pigment present in the leaves or plant answer is chlorophyll is known as photosynthesis यह हुई हमारी photosynthesis के definition कोई पूछे photosynthesis होता क्या है light के बज़त से जब plant खाना बनाते हैं यूज करके simple inorganic substance जैसे carbon dioxide हो गया water हो गया in the presence of sunlight or light or chlorophyll this process is known as photosynthesis क्लेर हो पूरा है next next हमार पास conditions necessary for photosynthesis क्या क्या conditions जरूरी है photosynthesis होने के लिए कि यह चीज़ नहीं हो ही तो photosynthesis नहीं होगी सबसे पहला presence of sunlight या light chlorophyll CO2 H2O यह चार चीज़ नहीं होई तो photosynthesis किसी भी plant के अंदर complete नहीं होगी हम आगे इसको पूरा activities से पढ़ेंगे किस तरह से plant dependent होता है किस इन चारो conditions पे photosynthesis के लिए लेकिन आपको यह चीज़ के लिए रहें कि conditions के इसी भी plant के लिए क्या क्या है sunlight होना चीए chlorophyll होना चीए CO2 होना चीए CO2 is carbon dioxide H2O is for water है ना H2O is for water it is the formula और यह carbon dioxide CO2 carbon dioxide क्लेर है सब को यह चीज़ next देको डागराम को ध्यान से यह है plant यह sun यह इसके अंदर present है leaf के अंदर chlorophyll यह क्या गाम कर रहा है इस solar energy को capture कर रहा है जो plant energy दे रहा है उसको light दे रहा है उसको capture कर रहा है पकड़ कर रहा है कौन chlorophyll उसी की वज़े से हमारा plant green color का है leaves ही CO2 को अपने अंदर लेती है atmosphere से CO2 को directly अपने अंदर लेती है आगे इसका process पढ़ेंगे किस तरह से हो लेती है इसका example अंसर होता है stomata के तरह लेती है roots absorb करती है water को और plant देखो क्या बना रहा है glucose प्लांट ने क्या formation कर रहा है glucose का formation कर रहा है यह आपको याद रखना है कोई भी आपसे पूछे plant अपना खाना बना रहा है लेकिन क्या बनाता है खाने में तो अंसर होगा glucose बनाता है clear सभी को next site of photosynthesis photosynthesis होता का है इसका answer हमारे पास होगा the process of photosynthesis take place in green leaves हरी leaves के अंदर होता है photosynthesis therefore leaves are referred to as photo factory of plant इसलिए leaves को photo factory का आ जाता है किसी भी plant की photo factory जा खाना बन रहा है का बन रहा है leaves के अंदर तो अंसर क्या होगा मारा food factory of the plant are leaves of the plant या फिल बोले green leaves of the plant ठीक है raw material क्या कहें चाहिए photosynthesis के लिए the preparation of carbohydrate जो glucose बनाता है वो carbohydrate का एक form होता है ठीक है मतलब glucose को बनाना by plant by the process of photosynthesis required two materials सबसे important दो material चाहिए होते है carbon dioxide and water बाकी के दो क्यों नहीं sunlight atmosphere से मिलेगी मतलब directly sun से मिल जाएगी और एक और चीज़ क्लोरोफिल वो तो प्लांट के अंदर already present है ना उसको ठूनने के लिए धुड़ जाना है तो आहिए कि हमें carbon dioxide water अगर आपने ये provide कर दी तो बाकी चीज़ तो उसको अपने आपी atmosphere से मिल जाएगी समझ पा रहे क्या चीज़ है यह हम ने पढ़ा कि photosynthesis होती क्या है क्या conditions जरूरी है और क्या-क्या उसके raw materials हमको चाहिए होते हैं उसके लिए यहादर के लिए आपको आगेगा अपन next slide में दिखते हैं